ओम शांति। चौदह नवंबर। आज अव्यक्त बाप दादा के महावाक्य हैं, अवतरण हुआ है। एक बहुत ही सुंदर बात हम सबके लिए आ रही है। शिव बाबा वरदाता है, हमें वरदान देता है, हम उसके वरदानी बच्चे बन जाते हैं। तो बाबा कह रहे हैं, वरदाता बाप सभी वरदानी बच्चों को देख रहे हैं। वरदाता बाप ने तो सबको बहुत ज्यादा और समान वरदान दिए हैं, परंतु लेने में सब अलग-अलग हो जाते हैं। बाप तो संपन्न है, भंडारों से भरपूर है, उसके सर्व खजाने भरपूर हैं, इसलिए किसी को देने में कोई कमी नहीं करते। परंतु लेने वाले अलग-अलग तरह से हो जाते हैं, कोई ज्यादा लेता है, कोई कम। क्यों? वरदाता बाप को राजी करना, इसमें सभी नंबरवार हैं। बाप भोलानाथ है, जल्दी ही वरदान दे देता है, लेकिन उसको राजी कैसे किया जाए, आज उस पे चर्चा है। तो बाबा कह रहे उनकी जिन पे वरदाता बाप राजी रहता है, उनकी पहली निशानी है वे एक व्रता होंगे। जैसे पतिव्रता होती है ना भाई, एक पति की तरफ ही बुद्धि जाएगी और देहधारियों में मन नहीं भटकेगा। एक परमात्मा की तरफ ही बुद्धि जाए। व्रत ले लिया हो, वृत्ति में एक ही समाया हो, बाकी कोई नहीं, यह है एक व्रता। लेकिन बच्चे बड़े चतुराई से जवाब देते हैं, बाबा आप तो निराकार हो, बातें हो जाती हैं बहुत सारी, साकार में बातें करने के लिए कोई चाहिए, वैसे तो एक ही आप हमारे हो, सदा आप हमारे साथ रहते हो, हम आपके हैं, लेकिन साकार में तो कोई चाहिए, आप तो निराकार अव्यक्त हो। तो मन को हल्का करने के लिए परिस्थिति आ गई, मन भारी हो गया, बोझ हो गया जिम्मेदारियों का, तो कोई साकार में साथी तो चाहिए ना, जिसको सुना सके, हल्के हो सके, जिसे राय ले सके। बाबा ने यहाँ बहुत ही सुंदर और गुह्य बात कही है कि जो एक व्रता बच्चे हैं उनके ऊपर जिम्मेदारियों का बोझ कभी होता ही नहीं। बाप जब सर्व संबंधों से जिम्मेदारियों का बोझ उठाने के लिए एवर रेडी है, सोच लें तो आप बोझ उठाते क्यों हो?
फिर साकार में मनुष्यों की ओर देखते हो, उनसे तो बोझ हल्का होता नहीं है। जब एक भगवान सारा बोझ लेने को तैयार है तो हम बोझ उठाते क्यों हैं, इधर उधर जाते क्यों हैं, दूसरों से चर्चा करते क्यों हैं? बाबा ने बहुत अच्छी बात कही, बाप निराकार है, लेकिन अगर आप एक व्रता बनकर रहो तो ऐसे ही लगेगा साकार में साथ है, सब कुछ सुन रहा है, रेस्पॉन्ड कर रहा है, सारे बोझ हर रहा है। तो बाबा ने एक पहली बात वरदाता को राजी करने की ये सुनाई। दूसरी, एक मत, श्रीमत पर, परमत मन मत पर नहीं। और तीसरी बात, एकता और एकांत प्रिय। संगठनों में एकता कायम रहे, क्योंकि जब एकता नहीं होती, टकराव होते हैं, सेवाओं में विघ्न पड़ जाता है, और जो बाप की सेवाओं में विघ्न डालने के निमित्त बनो बने उससे भगवान राजी कैसे होगा? एकांत प्रिय, एकांत बहुत बड़ी चीज है योगी जीवन के लिए। एकांत का सुख मिलना, एकांत में स्वचिंतन करना, एकांत में योग अभ्यास करना, ये वरदान है, ये आगे बढ़ने का तरीका है। तो ये तीनों चीजें जिसके पास हैं, चार हो गई, एकता, एकांत, एकमत और एकव्रता, तो उस पर भोलानाथ राजी रहता है। तो देख लें हम कितना हमने उसको राजी किया है। तो उससे तो वरदानों की बरसात होती रहती है और बाबा अपने संपूर्ण वरदान ऐसी आत्माओं को दे देता है। फिर जगदीश भाई और डॉक्टर निर्मला दीदी विदेशों का चक्कर लगाकर आए थे, बाबा उनसे मिल रहे हैं, कह रहे हैं भारत के एम्बेसडर बनकर गए ज्ञान देने, बहुत अच्छी सेवा की, चारों ओर चक्कर लगाया। जानकी दादी बैठी है, कहा आप तो प्यार बांटती हो और बाबा से कैसे शक्ति लें ये सबको सिखाती हो। जितना प्यार बांटती हो चारों तरफ से आपको भी सबका प्यार मिलता रहता है। तो बाबा ऐसी रूरियान सभी से कर रहे हैं। महाराष्ट्र, मुंबई आदि का ग्रुप आया हुआ है, बाबा उनसे भी बातें कर रहे हैं। महाराष्ट्र वाले महान बन गए, क्या थे और क्या बन गए। जितने नीचे उतरे थे उतने ही ऊंचे बाप ने उठा दिया है। माताएं बैठी हैं, पांडव भी बैठे हैं, भाई बहनें दोनों हैं। पांडवों की जीत का गायन है और माताओं का आह्वान किया जाता है, उन्हें शिव शक्ति कहा जाता है। तो आप सभी दोनों विजयी भी बन गए और माया जीत शिव शक्ति भी बन गए। शिव शक्तियां जग गई हैं, इसलिए उनका जागरण हो रहा है, पांडवों का जागरण नहीं होता। बाबा कह रहे हैं शक्तियों में माताओं में मोह ममता ज़्यादा दिखाई जाती है, बाल बच्चों में, पोत्रों धोत्रों में, और पांडवों में थोड़ा अहम, थोड़ा क्रोध आ जाता है। इन दोनों से मुक्त होकर आप सभी विजयी बन जाओ। बाबा का नाम रोशन करेंगे, महान आत्मा बन जाएंगे। दूसरे ग्रुप से मिल रहे हैं बाबा, थोड़े बुजुर्ग लोग थे, कह रहे हैं भले शरीर न चलता हो लेकिन मन तो उड़ान भर सकता है, कभी सूक्ष्म लोक में, कभी परम धाम में, कभी देवलोक में, चारों तरफ उड़ान भरते रहो मन से। सवेरे उठते हो, अब एक बहुत सुंदर बात है हम सबके लिए, सवेरे उठते हो तो अपने भाग्य की भिन्न भिन्न बातें याद किया करो, कभी कोई भाग्य, कभी कोई भाग्य। अपने टाइटल याद किया करो, अपनी प्राप्तियों को याद किया करो, इनकी लिस्ट बना लो, रोज सवेरे पढ़ लो, तो ये योग बहुत अच्छा एक मनोरंजक योग बन जाएगा। पुरुषार्थ में कभी बोरियत नहीं होगी और निरंतर आगे बढ़ते रहेंगे, सदा उमंग उत्साह रहेगा। वरदान है कैचिंग पावर के द्वारा अपने ओरिजिनल संस्कारों को कैच करने वाले शक्तिशाली आत्मा भव। उन दिनों साइंस वाले बहुत पहले की आवाज़ को कैच करने के लिए रिसर्च कर रहे थे। बाबा कहते हैं तुम्हें कैच करना है अपने पाँच हजार साल पहले के संस्कारों को। तुम कितने दिव्य थे, भरपूर थे, संपूर्ण निर्विकारी थे, उन्हें कैच करो, उन्हें सामने लाओ, तो जल्दी ही सारे संस्कार बदल जाएंगे और तुम बहुत पावरफुल बन जाओगे। स्लोगन है, ब्राह्मण जीवन का श्वास है खुशी, जान भली चली जाए खुशी न जाए, ऐसा हमें पुरुषार्थ करना है। तो आज का हमारा अभ्यास और पहले चिंतन होगा कि बाबा से मुझे क्या-क्या भाग्य मिले हैं, क्या-क्या प्राप्तियां हुई हैं, क्या-क्या टाइटल मिले, यानी स्वमान, उनकी एक लिस्ट बना लें। पचास बन सकती हैं आराम से, पच्चीस तो सभी बना सकते हैं, बैठकर बनाएं और सवेरे उठकर तीन मिनट उन पर एक दृष्टि डालें रोज, तो ऐसा नशा चढ़ेगा, ऐसा मन चार्ज हो जाएगा, सुस्ती भाग जाएगी और सवेरे का टाइम बहुत ही सुंदर व्यतीत होगा। तो आज अभ्यास करेंगे। मैं फरिश्ता सूक्ष्म वतन में हूँ, वरदाता बाप राजी है, सामने बाप दादा विराजमान हैं, परम सदगुरु रूप में दृष्टि दे रहे हैं और मस्तक पर तिलक लगाकर मुझे कोई वरदान दिया है, उसे स्वीकार कर लेंगे, उसके नशे में रहेंगे। दिन में पांच बार ऐसा अभ्यास कर लेंगे। ओम शांति।